Samarth Jurel ने बिग बॉस 17 में बतौर वाइल्ड कार्ड एंट्री की थी। घर में उन्होंने ऑडियंस को खूब एंटरटेन किया है। हालांकि फिनाले की रेस से अब वो बाहर हो चुके हैं। बीते वीकेंड के बार एपिसोड में Samarth Jurel को बिग बॉस 17 से एलिमिनेट कर दिया गया। बिग बॉस 17 से बाहर आने के बाद समर्थ लगातार इंटरव्यूज दे रहे हैं और अब उन्होंने मीडिया से बातचीत में शो से जुड़ी चीजों के बारे में अपनी राय रखी है। वहीं टाइम से बातचीत के दौरान उन्होंने अपने इविक्शन, गर्लफ्रेंड ईशा मालविया और उनके पापा के बारे में काफी बातें की। इसी के साथ अभिषेक को लेकर भी बड़ा बयान दिया। अपने इस स्टेटमेंट में उन्होंने क्या कुछ कहा है, आपको एक एक करके बताते हैं। नंबर वन, ईशा के पिता के इग्नोर करने वाली बात पर समर्थ ने कही ये बात। ईशा के पिता के नजरअंदाज करने वाली बात पर Samarth Jurel ने ई टाइम से बातचीत में कहा, हाँ, जब उसके पापा आए तो दुखी दिखाई दे रहे थे। मुझे उनके हाव भाव से लगा कि उनके मन में कई सवाल हैं। शायद उन्होंने शो में जो कुछ भी देखा उन्हें पसंद नहीं आया। मैं किसी पर ब्लेम नहीं करता क्योंकि शो में अंदर आने के बाद उन्हें पता चला होगा कि मैं ईशा का बॉयफ्रेंड था। ईशा की माँ को हमारे रिश्ते के बारे में पता था कि हम दोनों डेट कर रहे हैं, लेकिन पापा नहीं जानते होंगे। वो माता पिता हैं और अगर उन्हें नहीं पता तो वो दुखी तो होंगे ही। नंबर टू, ईशा नहीं शो की ये कंटेस्टेंट है समर्थ के सबसे करीब। Samarth Jurel ने बिग बॉस 17 से मनारा चोपड़ा के साथ अपना पहला वीडियो शेयर किया है। उन्होंने एक्ट्रेस को अपने सबसे करीबी बताया है। वीडियो में समर्थ और मनारा मुश्किल भरे वक्त में एक दूसरे को सपोर्ट करते हुए नजर आए। इस वीडियो को शेयर करते हुए समर्थ ने कैप्शन में लिखा, बहुत ऑर्गेनिक दोस्ती है हमारी। Samarth Jurel के इस पोस्ट पर कई फैंस ने कमेंट किए हैं और हैरानगी भी जताई है कि उन्होंने बाहर आने के बाद ईशा को नहीं बल्कि मनारा को सपोर्ट किया है। तीसरी बात, अभिषेक को नहीं करेंगे माफ। दैनिक भास्कर से बातचीत में समर्थ ने थप्पड़ कांड पर रिएक्ट किया है और कहा है कि वो इसके लिए अभिषेक को माफ नहीं करेंगे। वो कहते हैं, भले ही उन्होंने माफी मांगी लेकिन मैंने माफ नहीं किया। लोग तो सालों साल बातों को याद रखते हैं, मेरे साथ तो अभी कुछ वक्त ही हुआ शो के अंदर। मैं इतने कम वक्त में इतनी बड़ी बात कैसे भूल जाऊं? मेरे ईशा और अभिषेक के बीच जो भी लड़ाई थी वो मेरे दिमाग में थी और इसीलिए मैं उसे जानबूझकर छोड़ता रहता था। पर बिग बॉस का गेम काफी जबरदस्त हो चुका है। शो में हाल ही में टॉर्चर टास्क हुआ जिसने गेम में बवाल मचा कर रख दिया। हालांकि अब देखना तो यह है कि गेम के अंत तक कौन बना रहता है और कौन इस शो की ट्रॉफी जीतता है।